हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि सब लोग बढ़िया होंगे और शानदार तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे, क्योंकि पीटी बिल्कुल पास आ गया। एक बार ये बता दो, आवाज सुनाई दे रही है आप लोगों को मेरी? क्रिएट सिस्टम, क्या बात है भाई, क्या क्या नाम रखते हो। एक बार मुझे फटाफट ये बता दीजिए, आप लोगों को मेरी आवाज अच्छे से सुनाई दे रही है? कौन बताएगा सबसे पहले? क्या बोल रहे हो यश? History spectrum. दोस्तों StudyIQ पे विराज सर बहुत ही शानदार तरीके से स्पेक्ट्रम कवर करा रहे हैं, आप उनको फॉलो कर सकते हो, है ना। हम आगे मैं बताऊंगी हम क्या क्या करने वाले हैं, लेकिन आज की जो हमारी क्लास है उसका मेन फोकस रहेगा कि मात्र 125 से 130 दिन बच गए हैं उस दिन के लिए जिस दिन का आपको वर्षों से इंतजार है। यानी जो स्टूडेंट यूपीएससी की preparation कर रहे हैं, ये दिन बेसिकली एक प्रवेश द्वार होता है सपने पूरा करने का, है ना। तो मुझे एक बार बता दो, all clear? Anjali, Manish, Priya, mission, ठीक है। सबसे पहले आप एक काम कीजिए मेरा, क्योंकि एक नया प्लेटफॉर्म है हम सब लोगों के लिए, वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं उतना शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने क्वेश्चन प्लीज मुझसे बीच बीच में पूछने का प्रयास कीजिएगा, अपने क्वेश्चन पूछिएगा, मैं आप लोगों को सभी क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास करूंगी, ठीक है। तो दोस्तों हम अपनी चर्चा की यदि शुरुआत करें, पीटी के लगभग 125 से 130 दिन के आसपास बच गए हैं और आज की डेट में यदि सबसे ज्यादा व्यवधान उत्पन्न करता है कोई यूपीएससी पास करने में, आपके आईएएस बनने के सपने में यदि सबसे बड़ा, सबसे बड़ी चुनौती है, सबसे बड़ी कठिनाई है, वो है आपका पीटी। ये कब हो रहा है इस बार? सब बच्चों को सपने में भी दिखाई देता होगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, जो इस बार पीटी दे रहे हैं, यानी 28 मई को आपकी ये परीक्षा होने वाली है। अब हमारे सामने ये चुनौती है कि हम किस तरीके से समय प्रबंधन करें, किस तरीके से किन विषयों के ऊपर फोकस करें, कितनी प्रैक्टिस करें, और यदि प्रैक्टिस करें तो किन किन माध्यमों से प्रैक्टिस करें। ये सबसे बड़ी चुनौती है दोस्तों, और एक एक मिनट कीमती होता है, इस बात का ख्याल रखना है आपको। आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार देख लूं कौन कौन स्टूडेंट आए हैं, फिर हम अपनी चर्चा की शुरुआत करते हैं। राकेश, प्राची, कुलदीप, सोनम, विभू, ठीक है। तो सबसे पहली हमारी जो वार्ता है वो यहां से शुरू करना चाहूंगी मैं। देखो, एक एग्जाम्पल जो मैं हमेशा से देती आई हूं, ये बहुत ही सटीक एग्जाम्पल है आप लोगों के लिए। मान लीजिए एक स्टेडियम है भाई, और स्टेडियम में जो है आपको अंदर प्रवेश करके बैटिंग करनी है। इस स्टेडियम के बाहर ना लाखों लोग चक्कर कटा, काट रहे हैं, लाखों लोग चक्कर काट रहे हैं। आप यूपीएससी में मेंस तब लिख पाएंगे, अपनी काबिलियत को तब दिखा पाएंगे जब आप इस स्टेडियम के अंदर प्रवेश करेंगे। ये लाखों लोगों की भीड़ में से आपको कुछ ऐसा स्पेशल करना पड़ेगा कि आप इस स्टेडियम के अंदर प्रवेश पा सको। हल्के में नहीं लेना है, एक एक मिनट की वैल्यू है। आप यकीन मानिए कि पॉइंटों से हजारों हजार बच्चे बाहर हो जाते हैं पीटी की रेस में, क्योंकि मिनिमम 4 से 5 लाख बच्चे ये एग्जाम देंगे। और हमारी सबसे बड़ी कमी ये होती है कि हम तो पढ़ रहे हैं, हमें दूसरों से क्या। लेकिन ये बात कुछ हद तक ठीक भी है, लेकिन हमें हमेशा सकारात्मक प्रतिस्पर्धा बना के रखनी है। हमें वो एक एक मिनट जो हम गवा देते हैं ना, ये सोचना है कि हमें ये गवाना नहीं है, हमें किसी से पिछड़ना नहीं है इस एग्जाम में। 4 से 5 लाख बच्चे एग्जाम देंगे और याद रखिएगा मुश्किल से 12 से 15 हजार बच्चे क्वालिफाई करेंगे इस एग्जाम में। जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे उसे ही बैटिंग करने का मौका मिलेगा। वो बात अलग है फिर वो मेंस में कैसा करता है, 0 पे आउट होता है, 1 रन लेता है, 4 रन लेता है, या सीधा सिंगल रैंकिंग में आता है, छक्का मारता है। अभी तो उस सर्कल के, उस स्टेडियम के चारों ओर चक्कर काट रहे हो। तो पहला आधार है पीटी का एग्जाम, उसमें प्रवेश करने का, उसका प्रवेश द्वार है। अगली बात मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि यदि हम एक बार देखें पीटी के दो जो प्रश्न पत्र होते हैं, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हो सकते हैं जो शुरुआत कर रहे हों, उनको भी पता होना चाहिए कि आखिर यूपीएससी की परीक्षा को किस पैटर्न से हम फॉलो करेंगे। आपको पता है कि दो एग्जाम होते हैं, एक जनरल स्टडीज का एग्जाम होता है, आपका जीएस का पेपर होता है, और एक आपका सी सेट का पेपर होता है। दोनों 200-200 अंक के होते हैं दोस्तों, ध्यान रखना। इसमें 100 प्रश्न होते हैं, इसमें 80 प्रश्न होते हैं, बेसिक सी चीजें हैं।
सी सेट के ऊपर भी मैं डिटेल से आपको बताऊंगी। कुछ बच्चे ना अपने आप को बोल देते हैं कि अरे मतलब तैतीस परसेंट ही तो लाना है, सोते सोते ले आएंगे। इस गलत फहमी में मत रहिएगा। मैं कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स को जानती हूं जो इस गलत फहमी में रहे और जो बहुत योग्य स्टूडेंट थे, यदि उनको एक बार मेंस लिखने का मौका मिल जाता तो शायद वो कमाल कर देते, लेकिन इस सी सेट की वजह से सपना चूर चूर हो गया। तो सी सेट को हल्के में नहीं लेना है। मैं आपको तीन महीने पहले लगभग बता रही हूं इस बात को, साढ़े तीन से चार महीने बचे हैं, तो उससे पहले मैं बता रही हूं सी सेट को हल्के में नहीं लेना है आप लोगों को, ठीक है। आप लोगों के कमेंट्स मैं देख रही हूं धीरे धीरे, आप लोगों के क्वेश्चंस पे भी आऊंगी, एक बार मुझे थोड़ा सा शुरू करने दीजिए। अब यदि हम जीएस की बात करें दोस्तों, तो जीएस में आपको बहुत सारे सेगमेंट दिखेंगे, जैसे इंडियन पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, एनवायरनमेंट है, इकोनॉमिक्स है, करंट का पूरा सेगमेंट है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। ये पूरे के पूरे यदि आप इनको देखें मार्क्स वाइज, तो पॉलिटी से आपके लगभग पंद्रह से बीस क्वेश्चन हर साल मिलेंगे। वो वेरी करता है, जैसे दो हज़ार बाईस में बारह या तेरह क्वेश्चन थे पॉलिटी में, दो हज़ार इक्कीस में लगभग अठारह क्वेश्चन पॉलिटी से आ गए थे, है ना। तो ये वेरी करता है, लगभग पंद्रह से बीस क्वेश्चन के बीच में आपको पॉलिटी से क्वेश्चन हमेशा मिलेंगे। जैसे ज्योग्राफी है तो ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, लगभग बीस पच्चीस क्वेश्चन, और यदि ज्योग्राफी प्लस एनवायरमेंट को मिला देते हो तो आपके पैंतीस प्लस क्वेश्चन इन दोनों सेगमेंट को मिला के मिल सकते हैं। इसके साथ ही इतिहास से हमेशा आपको पंद्रह से बीस के बीच में क्वेश्चन मिलेंगे। इसके तीनों भागों को यदि हम डिवाइड कर दें, प्राचीन भारत, मध्य भारत, आधुनिक भारत, तो तुलनात्मक तौर पे आधुनिक भारत से आपको ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और हिस्ट्री की प्रवृत्ति में थोड़ा सा चेंज हो रहा है पिछले दिनों से, क्योंकि जो इसके ट्रेडिशनल एरिया थे ना, प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत, वहां से इतने डिफिकल्ट क्वेश्चन कई बार यूपीएससी पूछ लेता है। हमारी गलती क्या होती है कि हम उस डिफिकल्ट क्वेश्चन को ठीक करने के पीछे अपनी आधी एनर्जी गंवा देते हैं। अच्छा, इस किताब से क्वेश्चन बना है, एक क्वेश्चन, इस किताब को तो जो है एकदम खा जाएंगे हम। तो ध्यान रखना, एक क्वेश्चन के पीछे अपनी स्ट्रेटेजी, अपनी एनर्जी को वेस्ट नहीं करना है हमको। हमको अपनी स्ट्रेटेजी इस हिसाब से बनानी है कि हम कम से कम साठ से पैंसठ क्वेश्चन कराएं। साठ से पैंसठ क्वेश्चन यदि आप कर देते हो तो आप सेफ जोन में रहते हो। तो आपको अपने अकॉर्डिंग सही एरियाज को ढूंढना पड़ेगा कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है। जैसे किसी बच्चे की स्ट्रेंथ हो सकती है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, लगभग पांच से सात क्वेश्चन आते हैं, पिछली बार लगभग दस क्वेश्चन के आसपास यहां से देखने को मिले थे।
अब किसी बच्चे को साइंस कतई समझ में नहीं आती, मेरे जैसा स्टूडेंट हो कोई, नहीं आती साइंस समझ में, लेकिन हमें अपनी स्ट्रेंथ बनानी पड़ेगी हमें। लेकिन कुछ एरियाज ऐसे हैं यदि स्ट्रेंथ नहीं भी है भाई तो भी पढ़ना पड़ेगा। अब आपको कहे कोई कि हम हमसे तो पॉलिटी समझ में नहीं आता है, हम क्या करें, तो फिर भी आपको पॉलिटी तो पढ़नी ही पड़ेगी, छोड़ के नहीं जा सकते हो बच्चे, ठीक है। तो ये एरियाज होते हैं आपके, इसमें ईयर वाइज लगभग क्वेश्चन है, जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूं कि लमसम इस रेंज में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, है ना। इकोनॉमिक्स से आपके 15 से 20 क्वेश्चन आते हैं, करंट ओरिएंटेड आते हैं। आप इकोनॉमिक्स पढ़ते हो तो रट के पढ़ते हो क्या, या कंसेप्चुअल तरीके से समझ के पढ़ते हो? क्योंकि रटने से नहीं होगा यूपीएससी। यदि कोई ऐसा स्टूडेंट मुझे सुन रहा है जिसको बहुत बढ़िया तरीके से रटना आता है, तो बच्चे आप बहुत बढ़िया तरीके से समझना भी सीख लीजिए, क्योंकि बिना समझे यूपीएससी क्रैक नहीं हो पाएगा। बात समझ में आई? अब मैं आप लोगों को एक बार सबसे पहले लेके जाती हूं सिलेबस पे। कितना छोटा सा सिलेबस है, घर वालों को दिखाओगे ना एक बार कि देखो हम आईएएस की तैयारी कर रहे हैं और हम पीटी देने जा रहे हैं और ये है हमारा सिलेबस, तो घर वाले कहेंगे जा मुन्ना, इतना से इतना कम सिलेबस, मतलब हम पास कर देंगे पीटी। एक बार सिलेबस पे नजर डाल लेते हैं। पहला पार्ट है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सामायिक सामयिक घटनाएं। दूसरा इन्होंने खाली लिख के छोड़ दिया, भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारत और विश्व का भूगोल, भारत और विश्व के प्राकृतिक, सामाजिक और आर्थिक भूगोल, भारतीय राज्यतंत्र और शासन संविधान, राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, लोकनीति, अधिकारों संबंधी मुद्दे। और अगला पॉइंट है आपका जो इकोनॉमी वाला पार्ट है कि भाई गरीबी है, समावेशन है, जनसांख्यिकी है, पर्यावरण पारिस्थितिकी है और सामान्य विज्ञान। आप जब पीटी का सिलेबस देखोगे ना बच्चे, तो केवल ये दो पेज मिलेंगे आपको। झांसे में नहीं आना है, ये दो पेज देखने से लग रहे हैं। ये जो मैं बोल रही थी ना कि इतना कम सिलेबस, ये व्यंग था। ये सिलेब ये सिलेबस इतना अथाह है, इतना अथाह है कि आप अगर सही तरीके से, रणनीतिक तरीके से एक एक विषय को समझते हुए नहीं पढ़े तो आप डूब भी सकते हैं इस सिलेबस में। डूबने का क्या अर्थ है कि चार महीने लग गए लक्ष्मीकांत खत्म करने में, है ना। तो चार महीने से हम विपिन चंद्रा पढ़ रहे हैं जी। नए बच्चों को टाइम लग सकता है, जो नए बच्चे आते हैं उनको बिल्कुल चार पांच महीने लग सकते हैं क्योंकि वो बिल्कुल नए होते हैं, लेकिन जो पीटी दे रहे हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ। तो डूबना नहीं है सिलेबस में, बहुत लंबा चौड़ा सिलेबस है बच्चे।
याद रखिएगा, अगर सपना देखा है ना तो उस सपने को पूरा करने के बीच में जितनी भी बाधाएं हैं उन बाधाओं को तोड़ के आगे नहीं बढ़े, खत्म हो जाओगे। सारी जिंदगी एक बात कचोटती रहेगी कि हमने अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट नहीं किया, हम कर सकते थे। दूसरों को दोष देने से कुछ नहीं होता। और कहते हैं ना, दुनिया की असीम शक्तियां आपके अंदर हैं, आप सब कुछ कर सकते हो। याद रखना, मोटिवेशन बहुत बड़ा फैक्टर होता है कुछ भी करने का। ये तो एक एग्जाम है। अगली बात मैं आप लोगों को बता दूं, हमने सिलेबस देख लिया, हमने ये देख लिया कि भाई किस एरिया से कितने क्वेश्चन आते हैं। आप लोगों के क्वेश्चन पे आ रही हूं मैं अभी। अब मैं एक एक करके ना आप लोगों को स्ट्रेटेजी, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक ओवरऑल स्ट्रेटेजी बता देती हूं पीटी की कि क्या अभी आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। यदि आप मेंस पढ़ रहे हैं अभी और आपको इस बार पीटी देना है तो मैं ये अनुमान या ये बात बोल सकती हूं कि आपने लगभग एक बार मेंस तैयार कर लिया होगा। ज्यादा से ज्यादा अब आप एक से दो घंटे अगले 20-25 दिन तक दे सकते हैं मेंस को, अदरवाइज अब पीटी फोकस हो जाइए, क्योंकि मात्र 125 से 130 दिन के बीच में आपको टाइम बचा है। पहली बात। अब हम आते हैं पीटी पे। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो बेसिक बुक्स हैं दोस्तों, इन बेसिक बुक्स का जो कंसेप्ट है वो आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। इन बेसिक बुक्स का जो कंसेप्ट है वो बहुत ही शानदार तरीके से आपने समझा होना चाहिए। मैं एक एग्जाम्पल बताती हूं। कई बच्चे कहते हैं कि हमने जो है एनसीईआरटी पूरी पढ़ ली है, लेकिन यकीन मानिए जब आप उनसे एनसीईआरटी के बेसिक कंसेप्ट्स को पूछेंगे तो वो हड़बड़ा जाएंगे, क्योंकि उन्होंने एनसीईआरटी को केवल पढ़ने के लिए पढ़ा है। अपने दिल पे हाथ रख के मुझे ये बताइए कि किसने एनसीईआरटी को पिया है? मतलब पीने का क्या मतलब है? घोल के फाड़ के मिक्सी में पीस के नहीं पीना है, उसके कंसेप्ट को समझना है। उसके जो ऐसे कुछ विषय वस्तु हैं, ऐसे फैक्ट हैं, ऐसे कंसेप्ट हैं, उनको हमें नोट डाउन कर लेना है, ताकि जब हम एडवांस बुक पढ़ेंगे तो हमें बेसिक बातें सारी की सारी पता हो। अंजलि क्या बोल रही है? चार साल हो, वो तो आप बार बार पढ़ रहे हो ना, और अब मतलब आप तो ऐसे स्टूडेंट हो ना, आपसे कुछ भी पूछा जाए तो आप सोते सोते भी बता देंगी। वो तो फिर एक एक्सट्रीम लेवल है। हम जब धीरे धीरे किसी भी बुक को पढ़ते हैं तो फिर एक्सपर्टीज आ जाती है हमारी, है ना। तो सबसे अभी तक नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं। तो सबसे पहले आप लोगों को बेसिक बुक पढ़नी है, उसके बाद मैं आप लोगों को टॉपिक वाइज बताऊंगी एडवांस बुक के बारे में। जैसे अभी हम पॉलिटी की चर्चा करेंगे, पॉलिटी में एक सबसे फेमस और सबसे बेहतरीन बुक भी यही है, लक्ष्मीकांत जी की बुक है। बहुत ही शानदार तरीके से इस बुक में हर एक पहलू को शामिल किया गया है। आप लक्ष्मीकांत की बुक को फॉलो कीजिए और पढ़ने का ना एक तरीका आप बनाइए। यहां पे मैं आपको रोकना चाहूंगी एक मिनट के लिए। हम पता है कैसे पढ़ते हैं, भाई साहब बड़ी सी किताब है, खोलना शुरू किया किताब को, शुरू से लेके अगले पंद्रह दिन में निपटा देंगे किताब को। ऐसे किताब नहीं खत्म होती है। आप लक्ष्मीकांत की बुक का पहला ही टॉपिक उठाएंगे और पहला ही टॉपिक है संवैधानिक विकास। तो जब आप संवैधानिक विकास पढ़ोगे ना, तो उस संवैधानिक विकास के बीच में आपको आप आके आपको लगेगा कि हम कर क्या रहे हैं, हमें समझ ही नहीं आ रही हैं चीजें। इसीलिए जब आप शुरू करते हैं तो इस तरीके से शुरू कीजिए कि कौन से एरिया से बार-बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कौन से एरिया ऐसे हैं जो हमें सहज तरीके से समझ में आ, आ सकते हैं। जब आप वहां से शुरू करोगे ना पढ़ना, तो फिर आपके लिए कुछ भी करना इंटरेस्टिंग हो जाएगा। बात समझ में आई? तो हमें बोझ बना के नहीं पढ़ना है, हमें इंटरेस्ट लेके पढ़ना है, हमें चीजों को समझते हुए पढ़ना है। तो जैसे आप लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे, अगली जो हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है दोस्तों एमसीक्यू सॉल्व करने का, वो पार्ट होता है एमसीक्यू। एक बात मैं आपको बता दूं दोस्तों, कितने भी बड़े धुरंधर हो आप, अगर ये कह रहे हो कि मैं बेसिक बुक पढ़ के और एडवांस बुक पढ़ के पीटी पास कर जाऊंगा, मैं यकीन नहीं करूंगी। और 99.99, 100% इसलिए नहीं कहती क्योंकि अतिवाद हमेशा गलत होता है। 99.99 संभावना यह है कि कभी पीटी पास नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि पीटी हॉल जब आप एग्जाम देने जाते हो ना भाई साहब, कितने हजार वोल्ट का वो कमरा होता है। आप जैसे ही पैर अंदर रखते हो ना कमरे के, दिमाग बाहर। एक्सपीरियंस किया होगा उन बच्चों ने जिन्होंने वाकई पीटी एक दो बार दे के देखा है, दिया है, पास किया है, या जो भी उनका रिजल्ट रहा, उनको समझ में आएगा कि पीटी हॉल में ऐसे ऐसे बिंदुओं के ऊपर कंफ्यूजन उत्पन्न होता है जो सामान्य स्थिति में यदि आपसे पूछ लिया जाए तो आप सोते सोते आंसर दे दोगे। अभी मजाक लग रहा होगा आपको, आप भगवान ना करे आपको एक्सपीरियंस करना पड़े, क्योंकि सच बता रही हूं, आप छोटे छोटे विषयों पे, छोटे छोटे बिंदुओं पे कंफ्यूज हो जाते हो। ये था कि वो था, क्या करें, माथा फोड़ लें अपना। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो इसीलिए इन छोटी छोटी गलतियों को सुधारने का एक सबसे बड़ा जरिया होता है एमसीक्यू। जितने एमसीक्यू लगा सकते हो लगा लो।
और एमसीक्यू के लिए आप क्या लगाएं, तो सबसे बेसिक है आपका जो आपके आईएएस के पिछली लगभग 10 से 15 सालों की परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है वो। इसके अलावा दोस्तों सीडीएस, सीएपीएफ, ये दो परीक्षाएं ऐसी होती हैं जिनका आयोजन भी यूपीएससी ही कराती है। तो यदि आप सीडीएस और सीएपीएफ के एमसीक्यू लगा लेते हैं तो आपको एक आइडिया मिल जाता है यूपीएससी किस तरीके से क्वेश्चन पूछती है, कौन से मुद्दे यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट हैं, कौन से टॉपिक महत्वपूर्ण हैं। इसके साथ आपको हर एक टॉपिक का प्रयास करना है। आईएएस ऑप्शनल हुआ करता था 2010 तक। जैसे मान लो अभी सी सेट और ये होता है ना जीएस, तो सी सेट की जगह पे आईएएस ऑप्शनल हुआ करता था। इस आईएएस ऑप्शनल जैसे मान लो पॉलिटी का है, पीएसआईआर का है, हिस्ट्री का है, ज्योग्राफी का है, तो इसमें से आपको अपने बेसिक क्वेश्चन निकाल लेने हैं। जैसे मैं पॉलिटी जब एमसीक्यू आपको कराती हूँ ना, तो इस पॉलिटी के संविधान वाले क्वेश्चन मैं आपको कराती हूँ, इसीलिए एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाता आपकी परीक्षा से। जो मेरे पुराने स्टूडेंट होंगे उनको इस बात का आभास भी होगा। और कमेंट सेक्शन में कृपया करके आप बताइएगा, चाहे 2021 हो चाहे 2022 हो, आपको क्वेश्चन बाहर नहीं मिलेगा क्लास से। और फिर वही बात मैं बोलूंगी कि ये मैं इसलिए नहीं कह रही कि मैं बड़ा दावा कर रही हूं कि जो है ना बच्चों मेरे सर के पीछे आपको गोल गोल चक्र दिखाई दे रहा है घूमता हुआ, ऐसा कोई दावा मैं नहीं कर रही हूं, ना ही मैं ये दावा कर रही हूं कि यूपीएससी मुझसे पूछ के क्वेश्चन बनाती है, कुछ भी नहीं। अगर आप मेरे से नहीं भी पढ़ोगे, खुद भी कर लोगे तो भी, लेकिन स्ट्रेटेजी सही होनी चाहिए आपकी। वो अलग बात है कि जब आप बार बार सुनते हो चीजों को तो दिमाग में चीजें बैठ जाती हैं। इस बात को फॉलो करना है दोस्तों आपको, IAS, CDS, CAPF, IAS optional. और साथ ही मैं आपको एडवाइस करूंगी कि जितने भी पीसीएस के क्वेश्चन है ना, इनको बहुत अच्छे से पढ़ के समझ के जाओ और कम से कम 4 से 5 बार पढ़ो। पीटी कभी फेल नहीं होगा। और केवल आईएएस ही नहीं, जब आप पीसीएस के क्वेश्चन लगा लेते हो ना तो आपका पीसीएस का exam भी फेल नहीं होता है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि हम केवल आईएएस का exam देते हैं, पीसीएस का पीटी आया वो भी दे दिया। तो हमारी स्ट्रेटेजी का सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वो है एमसीक्यू लगाना। बात समझ में आ गई? एक बार थम्स अप दे दो फटाफट, फिर आती हूं आपके क्वेश्चंस पे। <laughs> मनीष कह रहा है मैम के ऊपर बालाजी की कृपा है, वो होनी चाहिए सबके ऊपर, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो एक रणनीति है बच्चे, है ना। हम उस रणनीति पे खुद भी जाएंगे तो भी हम सही करेंगे। हमारी प्रॉब्लम क्या होती है ना, हमने पढ़ लिया और हम सोचते हैं कि हम क्वेश्चन सही कर देंगे, जो कि पॉसिबल नहीं होता है। एग्जाम हॉल का प्रेशर बहुत ही जबरदस्त होता है, वहां पे इतने छोटे छोटे बिंदुओं पे कंफ्यूजन होता है कि फिर किसी का कोई क्वेश्चन समझ में आ रहा है? अब यदि मैं आप लोगों से कहूं कि और क्या करना है आप लोगों को, कोई भी मार्केट से एक बेहतरीन टेस्ट सीरीज उठा लीजिए, लेकिन वो अभी मत उठाओ, थोड़ा 20-25 दिन पढ़ लो चीजों को और डेली एक टेस्ट सॉल्व करने का प्रयास करना है। आप वो टेस्ट कभी भी लगा सकते हो, जिसको जो निशाचर हैं वो रात में लगा सकते हैं, जो सुबह उठने वाले हैं। लेकिन मैं ये कहूंगी कि टेस्ट ना थोड़ा पढ़ के लगाओ, मतलब जैसे आपने सारा दिन पढ़ाई की, रात में आपने दो घंटे टेस्ट लगा लिया, डेढ़ दो घंटे टेस्ट लगा लिया, उससे क्या होता है, यदि टेस्ट सही भी नहीं जाता है ना तो कम से कम हमारी पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं होती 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 है, हम अपने दिन का कोटा पूरा कर चुके होते हैं ऑलरेडी। तो ये हमारी रणनीति रहेगी। बात समझ में आई बच्चे? एमसीक्यू इतने लगा डालो, इतने लगा डालो कि आपको हर क्वेश्चन आसान दिखे। अब हम एक एक करके यदि मुद्दों पे चलेंगे, सबसे पहले मैं आपको बता चुकी हूं कि पीटी का जो भी सिलेबस है उसकी जानकारी होनी चाहिए, पिछले सालों के क्वेश्चन आंसर आपको लगाने हैं, प्रैक्टिस सेट आपको सॉल्व करने हैं, डेली एक टेस्ट आपको लगाना है, और साथ ही बेसिक कंसेप्ट तो आपको समझने ही हैं। और ये देख रहे हो बच्चे आप, इसको ना आप पीटी लिख लो, हालांकि मैं पीटी की स्लाइड करा ही रही हूं। ये लिखने का मतलब क्या है, जो मेरे नए स्टूडेंट है वो जान लो, पीटी का मतलब है कि ये बात पीटी के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप 20 किताबें पढ़ने से ज्यादा अच्छा है एक किताब को 20 बार पढ़िए। अब हम पॉलिटी में जो है सुभाष कश्यप भी पढ़ेंगे, डीडी बसु भी पढ़ेंगे, लक्ष्मीकांत भी पढ़ेंगे और पीटी पास करके आ जाएंगे। ऐसा नहीं होता है। लक्ष्मीकांत को उठाइए, लक्ष्मीकांत को पढ़िए और कम से कम 15-20 बार पढ़िए, इस बात को ध्यान रखना, तब जाके, और साथ में रिवीजन के साथ एमसीक्यू लगाइए, क्योंकि जो छोटी छोटी दिक्कतें होती है ना जहां पे हम कंफ्यूज हो जाते हैं अक्सर, वो कंफ्यूजन कब दूर होंगे, जब आप छोटे छोटे मुद्दों के ऊपर बार बार क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब यदि हम सबसे पहले पॉलिटी की बात करें तो दोस्तों पॉलिटी में ना सबसे पहले आपको लक्ष्मीकांत किताब आपकी कंठस्थ होनी चाहिए, और मैं अभी बताई बार बार पढ़नी है, और साथ ही जो भी StudyIQ पे आपको नोट्स अवेलेबल हो रहे हैं वो एमसीक्यू मेन है दोस्तों। और एमसीक्यू में मुझे बार बार कहना ना पड़े, इस बात को ना लिख के अपनी दीवार पे चिपका लो, ये करना पड़ेगा आपको और ये करना पड़ेगा आपको, इसको किए बिना आप मुश्किल हो जाएगा पीटी पास करना। लेकिन इतना कर जाओगे ना हर सब्जेक्ट का तो फिर चीजें आसान हो जाएंगी।
क्या बोल रहे हो बच्चे? टीएच बोल रहा है इकोनॉमी। इकोनॉमी के लिए मैं आप लोगों को बताती हूँ, इकोनॉमी के लिए ना जैसे StudyIQ के प्लेटफॉर्म पे ही अतुल जैन सर रमेश सिंह किताब पढ़ा रहे हैं आप लोगों को, बहुत ही कंसेप्चुअल तरीके से समझाते हुए पढ़ा रहे हैं। तो अभी मैं आ रही हूँ इकोनॉमिक्स पे। सबसे पहले मैं बात कर लूं आपको हिस्ट्री के लिए क्या करना है आपको। देखो हिस्ट्री के लगभग हम तीन पार्ट प्लस वन मानते हैं। तीन पार्ट का मतलब है ancient history, medieval history, modern history and art and culture. Art and culture को भी हम हिस्ट्री के साथ ही संबद्ध करके देखेंगे। यदि ओवरऑल बात करें तो आपको बेसिक बुक पढ़नी है और मॉडर्न हिस्ट्री को बहुत अच्छे से पढ़ना है, जिसमें आप विपिन चंद्रा, इसके साथ ना विपिन चंद्रा कम पूरी पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसके कुछ सिलेक्टेड टॉपिक हैं मैं आपको बताऊंगी। साथ ही अपना स्पेक्ट्रम जरूर कवर कर लें, स्पेक्ट्रम जरूर कवर कर लें। PT के पॉइंट ऑफ व्यू से स्पेक्ट्रम आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है और StudyIQ चैनल पे ही स्पेक्ट्रम का जो पूरा प्रोग्राम है वो चल रहा है, ठीक है। तो स्पेक्ट्रम, साथ ही विपिन चंद्रा के ना आप कुछ सिलेक्टेड टॉपिक पढ़ेंगे, जैसे जैसे आप गांधी के आंदोलन पढ़ेंगे सारे, जो संवैधानिक विकास बाद में जो हमें दिखता है वो पढ़ेंगे, है ना। इसके साथ ही आप जो किसान आंदोलन वाला टॉपिक है वो इससे पढ़ सकते हैं। तो कुछ सिलेक्टेड टॉपिक आपको विपिन चंद्रा के पढ़ने हैं। अदरवाइज आप स्पेक्ट्रम यदि अच्छे से पढ़ लेते हैं और पिछले सालों का अभ्यास करके चले जाते हैं तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपकी रेंज के अंदर रहेंगे, ठीक है। यहां पे लिखा भी है। देखो मेडाइवल हिस्ट्री और एंशिएंट हिस्ट्री में ना कुछ लोग ज्यादा दिमाग लगाते हैं, बड़ी बड़ी किताबें पढ़ के जाएंगे, अरे चार क्वेश्चन आते हैं, चार क्वेश्चन के लिए इतनी बड़ी किताब पढ़ने की जरूरत क्या है। तो लेकिन बेसिक आपको पता होना चाहिए, और बेसिक के लिए सबसे जरूरी क्या है तो ध्यान रखना, एंशिएंट हिस्ट्री के लिए आपको रामशरण शर्मा और मेडाइवल हिस्ट्री के लिए आपको सतीश चंद्रा, ये एनसीईआरटी यदि आप कवर कर लेते हैं और जो एक आध इजी क्वेश्चन आपको मिल जाता है जो रेंज में है वो आप कर लोगे। एक बात याद रखना दोस्तों, काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन पिछले तीन चार सालों से एंशिएंट और मेडाइवल से पूछे जा रहे हैं। अब उस एक क्वेश्चन के लिए किसी बड़ी किताब के पीछे नहीं पड़ना है हमको, लेकिन हमको अपना बेसिक कवर करके जाना है। अगर बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन होता है ना, वो सबके लिए डिफिकल्ट होता है। यहां पे ना मैं आप लोगों को डिफिकल्टी से एक बात याद आ गई, वो बताने का प्रयास करूंगी, ध्यान से सुनना इस बात को। देखो, आप गए एग्जाम हॉल में, आपने जो है प्रश्न पत्र खोला। अब जो किस्मत वाला बच्चा है <laughs> हो सकता है शुरुआती दौर में उसको दस क्वेश्चन बहुत ही आसान मिल गए, लेकिन जो थोड़ा संघर्ष, जिसके <laughs> क्या कहें, संघर्ष लिखा है जीवन में, हो सकता है शुरुआत में ही उसको दस मुश्किल क्वेश्चन मिल गए। लेकिन एक बात याद रखना, ओवरऑल जो आईएएस का एग्जाम होता है, यानी जो सौ क्वेश्चन होते हैं, इसमें पंद्रह से बीस ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बहुत ही ज्यादा कठिन होते ही होते हैं। वो सबके पेपर में होंगे, किसी के एग्जाम में वो पहले आ जाएंगे, किसी के में बीच में आ जाएंगे, किसी के में लास्ट में आएंगे। कई बच्चे जिनके एग्जाम में वो पहले ही दिख जाते हैं ना, माथा पकड़ के बैठ जाते हैं, वहीं पे हतोत्साहित हो जाते हैं, लुट गए, बर्बाद हो गए, रिश्तेदार याद आने लगते हैं, क्या कहेंगे, नमक लेके बैठे होंगे, घाव पे रगड़ेंगे एकदम। तो ये सब चीजें जो है ना, नहीं सोचनी है। एक बात याद रखना, यूपीएससी इस तरीके से पेपर बनाती है कि यदि आप संतुलित होके, सहज होके अटेम्प्ट करते हो क्वेश्चंस को, और आपने बुनियादी तरीके से सारे विषयों को पढ़ा है, अच्छे से एमसीक्यू लगाया है, आप पचपन से साठ क्वेश्चन बहुत आराम से कर सकते हो, बहुत आराम से कर सकते हो। लेकिन आपका बेस स्ट्रोंग होना चाहिए, आपने प्रैक्टिस जबरदस्त तरीके से की होनी चाहिए, है ना, आप पॉजिटिव माइंडसेट का होना चाहिए आपको। तो इस बात का ख्याल रखना है, शुरुआती पांच दस क्वेश्चन देख के हार नहीं माननी है, कायरों की तरह जो है घबरा के नहीं बैठ जाना है। जब रास्ता चुन लिया है तो हम उस रास्ते, वो वो रास्ता कितना भी कठिन हो, चढ़ना तो है पहाड़ पे, और वो चढ़ के रहोगे, ध्यान रखिएगा। लेकिन उसके लिए जज्बा चाहिए, जुनून चाहिए, पॉजिटिव माइंडसेट चाहिए, ठीक है। अगला मुद्दा हिस्ट्री, आपको समझ में आया? एक बात याद रखना, हिस्ट्री में इतना जरूर कर लेना कि मेडाइवल की सतीश चंद्रा, एंशिएंट की रामशरण शर्मा और स्पेक्ट्रम, और साथ में एमसीक्यू। एमसीक्यू में फिर वही पांच चीजें याद रखनी है आपको, लिख के रख लो। अब बात करते हैं आर्ट एंड कल्चर की। तो आर्ट एंड कल्चर में नितिन सिंघानिया पूरी नहीं पढ़नी है, ध्यान रखना, काफी मोटी बुक है, पूरी नहीं पढ़नी है। और एक आती है सीसीआरटी, जैसे डांस फॉर्म पढ़ लिए हमने या कुछ संगीत के बारे में पढ़ लिया, तो जो इंपॉर्टेंट जहां से क्वेश्चन बनते हैं वो यहां से आप कवर कर लोगे। और साथ ही आर्ट एंड कल्चर का जब हर महीने का आप करंट देखते हो ना, क्या चर्चा में रहा है, कौन सी जो है, कौन सा संगीत चर्चा में रहा, कौन सा नृत्य चर्चा में रहा, तो उसके बारे में आपको जान लेना है। इतना यदि कर लोगे तो आपका तीनों पार्ट हिस्ट्री का, आर्ट एंड कल्चर बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। और सबसे last but not least MCQ ढेर सारे, इतनी प्रैक्टिस कर देनी है कि एग्जाम बहुत आसान लगे। समझ में आया? अगला कोई क्वेश्चन?
टारगेट ब्रोकर बिल्कुल निकल, देखो बच्चे यूट्यूब से, देखो यूट्यूब से पढ़ लो या आप किसी क्लास में जाके पढ़ लो, पढ़ना आपको खुद से है। जब तक आप खुद से नहीं पढ़ोगे, ऐसा तो है नहीं आप किसी ऑफलाइन टीचर आपके दिमाग में जो है ना सर पे हाथ रख देगा और पूरा जो है ज्ञान आपके अंदर समा जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अब वर्चुअली हम तो नहीं सर पे हाथ रख सकते <laughs> लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। फाइनली मेहनत आपको करनी है। हम आपको एक दिशा बता सकते हैं कि देखो बच्चे, किताबें पढ़ने से PT नहीं निकलेगा, जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे PT नहीं निकलेगा, लिख के ले लो मेरे से। तो जितनी प्रैक्टिस आप कर सकते हो उतनी प्रैक्टिस आपको करनी है, ठीक है। क्या बोल रहे हो Karan? Ma'am P Y Q, UPSC, CAPF, CDS, other PCS का रिवीजन करा दें। बिल्कुल कराऊंगी जैसे ही मुझे मौका मिलेगा, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को बेसिकली कुछ कुछ मुद्दों के ऊपर गहन आप लोगों के सामने चर्चा कर रही हूं, जिसमें आप मेरे कुछ प्रोग्राम्स देखते भी होंगे StudyIQ चैनल पे, ठीक है। और किसी का कोई क्वेश्चन भाई यहां तक? मनीष की कंप्रीहेंशन, ठीक है मनीष, प्रयास करूंगी बच्चे। <laughs> सोनम पता है क्या कह रही है? सोनम कह रही है मैम नमक के साथ मिर्ची भी लेकर बैठते हैं। मतलब ये सच्चाई है यार, पता है हमारे साथ हम हम नन्हे मुन्ने जीव होते हैं, मतलब इतने मासूम से हम बच्चे होते हैं, है ना। जब हम परीक्षा दे रहे होते हैं, दिन रात हम पढ़ाई करते हैं, हम किस परिस्थिति में रह के पढ़ाई करते हैं किसी को नहीं पता। लेकिन ऐसे नल्ले टाइप के लोग, <laughs> नल्ले समझते हो, वेले बोल लो, मतलब ऐसे ठाली टाइप के लोग, हरियाणवी में जो वेले फ्री लोग होते हैं ना उनको ठाली, जिनको आईएएस की फुल फॉर्म तक नहीं पता होती, वो हम पे कटाक्ष करते हैं। अच्छा लग गई बत्ती गाड़ी पे, <laughs> बन गए आईएएस। ये सबसे बड़ी विडंबना और सबसे बड़ी चुनौती होती है हमारे लिए। तो हमें ना अपना माइंडसेट बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव रखने की जरूरत होती है। मतलब इस कान से सुनो और अंदर भी मत आने दो, दिमाग पे तो हावी रखना ही नहीं है चीजों को। <laughs> और वो नहीं, वो प्रवृत्ति होनी नहीं चाहिए, बदला लूंगा बदला, तो बदला लेने की प्रवृत्ति से कभी नहीं पढ़ना है। क्योंकि यदि मान लीजिए इस बात को आप, यदि आप बदला लेने की प्रवृत्ति से पढ़ते हैं ना, तो आप कहीं ना कहीं अपने ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन डाल रहे होते हैं। और जब दिमाग के ऊपर अतिरिक्त बोझ होता है ना, तो हमारी जो कार्य करने की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाती है, क्योंकि दबाव में रह के कोई भी रिजल्ट बढ़िया नहीं निकल सकता, है ना। अब देखो, अब अगली बात हम करते हैं ज्योग्राफी। ज्योग्राफी के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, लगभग 20 से 30 के बीच में आपको यहाँ पे क्वेश्चन मिलेंगे। दो चीजें याद रखना, एक तो छठी से बारहवीं की एनसीईआरटी को ना घोट के पी जाओ, और यदि छठी से बारहवीं तक की नहीं पढ़नी है तो ग्यारहवीं की दोनों एनसीईआरटी रामबाण है, लिख लो यहाँ पे। और एक बात ध्यान रखना दोस्तों, ये जो ग्यारहवीं की दोनों एनसीईआरटी है ना, ये इतनी आसान नहीं है कि आप एक बार, इसमें एक भौतिक भूगोल वाली एनसीईआरटी है, वो एनसीईआरटी कसम से बता रही हूं ऐसी है कि आप जितनी बार पढ़ोगे, मतलब आप यदि उस एनसीईआरटी को दसवीं बार भी पढ़ रहे हो ना, तो दसवीं बार भी उस एनसीईआरटी में आपको कुछ नया दिख जाएगा। जितने कंसेप्ट हैं आपके लगभग इन दोनों एनसीईआरटी से बहुत ही बढ़िया तरीके से कवर हो सकते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ग्यारहवीं की दोनों एनसीईआरटी, बारहवीं की एनसीईआरटी भी पढ़ सकते हो। बाकी एक बुक आती है दोस्तों, महेश बर्नवाल, महेश महेश बर्नवाल एक बुक आती है। ये बुक कम, हम ये कह सकते हैं कि ये जो ओल्ड एनसीईआरटी है ना, ओल्ड एनसीईआरटी को एक जगह कंपाइल किया हुआ है इस बुक में, आप ये कह सकते हो। इस बुक को आप क्विक रिवीजन के लिए ले सकते हो। यदि आपको मान लो आपने पूरी एनसीईआरटी पढ़ ली, आपको क्विक रिवीजन करना है, है ना, चीजें एक साथ मिल जाएंगी आपको, तो आप इस बुक को ले सकते हो। और यदि आपकी ज्योग्राफी के कंसेप्ट अच्छे से कवर है ना, तो मुश्किल से सात दिन की बुक है ये। सात दिन मैंने बताया कि यदि आप दिन में चार साढ़े चार घंटा भी देते हो, दो दो घंटे की शिफ्ट देते हो, तो आपकी सात आठ दिन में ये बुक कंप्लीट हो जाएगी। बात समझ में आई? और एक बात ध्यान रखना, ज्योग्राफी के कंसेप्ट होते हैं, रटना नहीं है ज्योग्राफी को, कंसेप्ट को समझते हुए पढ़ना है। ये बात हर जगह याद रखनी है। इसके साथ ही मैं आपको सजेस्ट करूंगी, एक बुक है सविंदर सिंह। अब कई बच्चे कहेंगे मैम पूरी पढ़नी है क्या, तो पूरी नहीं पढ़नी, ध्यान रखना, पूरी नहीं पढ़नी है। इसके कुछ सिलेक्टेड टॉपिक देखने हैं, सिलेक्टेड टॉपिक लिखा भी है मैंने यहाँ पे, जैसे आप क्लाइमेटोलॉजी देख सकते हो, या जो ये होते हैं, क्या नाम है इसका, चक्रवात वगैरह, तो ये बहुत अच्छे से दिए हुए हैं इस बुक में। मान लो यदि आपको और डीप कंसेप्ट समझना है तो ये तीन चीजें आपको करनी है। और एक चीज, एटलस का मैप। खाना खाते हो ना तो कपिल शर्मा शो देखते होगे पक्का, मतलब थोड़ा सा एंटरटेनमेंट भी चाहिए, देख ली देख भी लेना चाहिए कभी कभी, ऐसा नहीं है कि नहीं। एटलस को ना बिल्कुल पी जाना है आपको, कौन सा पहाड़, कौन सा पर्वत, कौन सी नदी, कौन सा झरना, कौन सा मुद्दा देश चर्चा में है, उस देश की सीमाएं, है ना, तो एटलस आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, माजिद हुसैन भी ले सकते हो, वो फिर वेरी करता है, माजिद हुसैन की भी अच्छी है, मैं ये नहीं कहूंगी। आपको देखो, कहने का क्रक्स क्या है कि एक किताब आप कोई भी उठा लो, लेकिन बच्चे एनसीईआरटी नहीं छोड़ना है। क्या नाम है आपका? राखी। राखी बच्चे एनसीईआरटी नहीं छोड़ना है, एनसीईआरटी को तो जरूर ही पढ़ना है और बहुत अच्छे से, टाइम लगेगा एनसीईआरटी को समझने में, है ना, तो ध्यान रखिएगा।
एटलस, और साथ ही फिर आप क्या करोगे ज्योग्राफी में, जितने भी एमसीक्यू आए हैं स्टेट पीसीएस में, आईएएस में, सीडीएस वगैरह में, तो वो सारे एमसीक्यू आपको लगा के ही जाने हैं। और टेस्ट जब आप लगाओगे तो उसमें ज्योग्राफी के क्वेश्चंस भी होंगे, और ज्योग्राफी के मैक्सिमम क्वेश्चंस जो आते हैं वो कंसेप्चुअल बेस आते हैं। पहले आया करते थे फैक्चुअल, कुछ फैक्ट पूछ दिया, लेकिन आज की डेट में ज्योग्राफी से फैक्चुअल क्वेश्चन लगभग आने बंद हो गए हैं। बिल्कुल सही बात है पवन, एकदम सही बोल रहे हो। मैं महेश बर्नवाल प्री के, मैंने प्री की ही बात कर रही हूँ ना बच्चे, अभी मैं PT की ही बात कर रही हूँ कि क्विक रिवीजन यदि आपको मान लो ज्योग्राफी का करना है, आपको एक साथ सारी चीजें चाहिए, कुछ उसमें फैक्चुअल नॉलेज भी काफी अच्छा है, तो आप एक मतलब एक देख सकते हो, एक बार रिवीजन कर सकते हो उसका PT के लिए। मेंस के लिए ये बुक ठीक नहीं है, बिल्कुल सही कहा आपने, हंड्रेड शत प्रतिशत आपकी बात से मैं सहमत हूं। ठीक है पवन। अब यदि हम बात करें एनवायरमेंट की, एनवायरमेंट के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना आपको। ग्यारहवीं क्लास की जो ओल्ड एनसीईआरटी है, ये एनसीईआरटी पढ़ने में आपको लगेगा समय। जब मैंने, क्योंकि एनवायरमेंट शुरुआत में जोड़ा, तो जब मैंने इस एनसीईआरटी को पढ़ा था ना, सब ऊपर से गया था मेरे। तो मेरी एक फ्रेंड को एनवायरमेंट का नॉलेज था, मैंने उसके दिशा निर्देश में पढ़ी है एनसीईआरटी। जब मैंने समझ ली, फिर मैं अपने आप पढ़ने लगी, उसको पांच छह बार पढ़ा, तब जाके मुझे चीजें क्लियर हुई थी एनवायरमेंट की। बहुत ही शानदार एनसीईआरटी है, बहुत ही गजब एनसीईआरटी है। इस एनसीईआरटी को, और याद रखना, मैं बार बार ये बात इसलिए कह रही हूं क्योंकि मैं उस दौर से गुजरी हूं, मुझे पता है भाई एनसीईआरटी है, कवर कर लिया जी हमने एनसीईआरटी, उसके बाद हम ना एकदम ऐसे गर्दन उठा के कहते हैं एनसीईआरटी, अरे सब निपटा दी। <laughs> निपटाना नहीं है, समझना है। ठीक है, बुझ गए बात, समझे। अगला क्या काम करना है, शंकर आईएएस की ना एक एनवायरमेंट का बुकलेट आता है, यदि ये हिंदी में इसके नोट्स आपको मिल जाए कहीं से तो आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, और साथ ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है एनवायरमेंट में, यानी बेसिक आपका यहां से कवर हो गया, एमसीक्यू के माध्यम से आपको ये पता लग गया कि भाई क्या प्रवृत्ति रहती है एनवायरमेंट के क्वेश्चन की, और हमने प्रैक्टिस कर ली। साथ ही एनवायरमेंट का जो करंट है दोस्तों, लगभग एक साल का, 10 से 12 महीने का जो करंट है एनवायरमेंट का, वो हमें पता होना चाहिए। और इस करंट के पीछे का जो इतिहास होता है उसकी भी हमें जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, आ रही हूं आपके क्वेश्चन पे, एनवायरमेंट हो गया, उसके बाद मैं आती हूं इकोनॉमिक्स पे। इससे पहले आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप लोग मेरे से पूछ सकते हैं। क्या बोल रहे हो टारगेट ब्रो, पूछने वाला पूछते रह जाएगा जिंदगी।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। PT के लिए मैपिंग, मैपिंग करनी ही है बच्चे, मैपिंग करनी है, मतलब मैप को, एटलस को डेली देखना ही है। आप एटलस को इस तरीके से देख सकते हो, मान लो हम कंटिनेंट वाइज उठा लें, है ना, जैसे एशिया है, अफ्रीका है, या North America, South America, Australia, या फिर हम फिर कंट्री वाइज देखें क्या चर्चा में रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम मैप को पढ़ें। तो इस तरीके से मैप को पढ़ने की आदत आपको डाल लेनी चाहिए, करंट से जोड़ के भी, और जो बेसिक चीजें हैं मैप की वो भी आपको पता होनी चाहिए। इकोनॉमी अभी बता रही हूं मनीष, ध्यान रखना मैम किस बुक से कौन टॉपिक पढ़ना है। देखो स्पेक्ट्रम तो ऑलमोस्ट कंप्लीट पढ़नी है, विपिन चंद्रा से मैंने आपको बता दिया। आपको जब आप एमसीक्यू करोगे ना, एक हमेशा एक बात का फंडा याद रखना, जब आप एमसीक्यू करते हो ना तो आपको कुछ ऐसे टॉपिक दिखेंगे जो बार-बार परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। उन टॉपिक को आप और ज्यादा बेहतर करने के लिए स्टैंडर्ड बुक का सहारा ले सकते हो। जैसे मान लो गांधीयन मूवमेंट है, अलग आंदोलनों के बीच में भी डिटेल पूछा जाता है। आपने स्पेक्ट्रम पढ़ा, आपको लगा स्पेक्ट्रम से मेरे को बहुत ज्यादा समझ में नहीं आया, तो आप विपिन चंद्रा से वो टॉपिक ले सकते हो, है ना, ध्यान रखना। तो इस तरीके से उसका डिसीजन तब होगा जब आप लगातार एमसीक्यू लगाओगे, और एमसीक्यू मार्केट वाले नहीं लगाने हैं, शुरुआत मार्केट वाले एमसीक्यू से ना कर देना भाइयों और बहनों, देवियों और सज्जनों, ध्यान से सुनो मेरी बात को। शुरुआत यदि एमसीक्यू लगाने की करनी है ना तो आप छोटे उससे करो, आप पीसीएस के एमसीक्यू लगा दो ना, आप आईएएस के एमसीक्यू देखो, ताकि आपको ना आईएएस की परीक्षा का ट्रेंड समझ में आ जाए कि कहां उलझा रहा है एमसीक्यू, ये यूपीएससी, कहां पे हम एलिमिनेशन मेथड के माध्यम से चीजों को सॉल्व कर सकते हैं, कहां पे नहीं की वजह से क्वेश्चन गलत हो रहा है, है ना। तो ये सब आपको प्रैक्टिस जब आप करोगे तो समझ में आ जाएगा। अंकुश बोल रहे हैं ma'am which book read, spectrum तो बेसिक पढ़ो बच्चे, लेकिन विपिन चंद्रा आप शायद लेट आए हैं, मैं आपको बार बार बता चुकी हूँ, विपिन चंद्रा के सिलेक्टेड टॉपिक करने हैं, तीन चार टॉपिक करने हैं, है ना। अब देख लेते हैं हम एक बार इकोनॉमी के बारे में। देखो एक दो बजट आप देखते हो, साथ ही इकोनॉमिक सर्वे, अच्छा लिखा है यहाँ पे बजट और इकोनॉमिक सर्वे आपको बेसिक देखना होता है हर साल का। जैसे 2023 का जो बजट आएगा, 2023 का जो इकोनॉमिक सर्वे आएगा, उसको आपको ब्रीफ में पढ़ना होता है। अलग-अलग हमारे प्लेटफॉर्म पे भी, StudyIQ के प्लेटफॉर्म पे अतुल सर अभी रमेश सिंह बुक पढ़ा रहे हैं, ध्यान रखना बहुत ही बेसिक तरीके से कंसेप्चुअल क्लियरिटी के साथ वो इस बुक को पढ़ा रहे हैं, आप उनसे पढ़ सकते हैं। ध्यान रखना आप दोनों बुक में से कोई भी एक बुक फॉलो कर सकते हैं, रमेश सिंह या ला, एस एन लाल करके एक बुक आती है।
यहां पे ना मैं स्पेशली आप लोगों को एक बात समझाना चाहूंगी। इकोनॉमिक्स एक ऐसा टॉपिक है जहां से बच्चे अक्सर ना भयभीत रहते हैं। तो इकोनॉमिक्स में जब आप कोई भी बुक पढ़ते हो तो शुरू से मत पढ़ो उस बुक को, आप उसके ना इंटरेस्टिंग टॉपिक को उठाओ, जैसे मुद्रास्फीति उठा लिया, जैसे बैंकिंग व्यवस्था उठा लिया, गरीबी उठा लिया, बेरोजगारी उठा लिया। हमारी प्रॉब्लम क्या होती है ना, हम शुरुआत ही करते हैं जीएनपी से और राष्ट्रीय आय से, <laughs> जीडीपी वगैरह से, तो हमारे मतलब हम शुरू से ही डर जाते हैं। जब आप पढ़ोगे ना कि कुछ नहीं है भाई इकोनॉमिक्स में, सब कंसेप्ट का गेम है, एक बार चीजों को समझ लिया, रिवाइज कर लिया, क्वेश्चन इकोनॉमिक्स का सबसे सरल होता है इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन, ध्यान रखना, क्योंकि कंसेप्चुअल क्वेश्चन होता है। तो आप इन बुक को, इन बुक में से किसी भी एक बुक को फॉलो कर सकते हो, लेकिन शर्त वही है, जैसे मान लो आपने मुद्रास्फीति पढ़ा, तो मुद्रास्फीति जब पढ़ा तो मुद्रास्फीति से आपने इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को, इंपॉर्टेंट बिंदुओं को निकाल लिया एक पेज पे, अपने फाइनल नोट्स बना लिए। यानी मुद्रास्फीति का कंसेप्ट भी जब आपको समझना है तो आप उस नोट को देखोगे, कुछ एग्जाम्पल आपने लिखे हैं, समझोगे, बात खत्म। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इकोनॉमी को कवर करना है। साथ ही करंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों इकोनॉमी में, लगभग एक साल का करंट पढ़ना है। और एनसीईआरटी ना इकोनॉमी की <coughs> आपको छठी से बारहवीं तक पढ़ने की जरूरत नहीं है, ग्यारहवीं की एक एनसीईआरटी आती है, एनसीईआरटी आती है समावेशी विकास। इसमें बेसिकली बहुत सरल एनसीईआरटी है, आप तीन चार दिन में खत्म कर सकते हो। तो एक राउंड रीडिंग, जैसे जिसका मान लो जिसने इकोनॉमिक्स कभी पढ़ा ही नहीं है, डर लगता है, तो एक बार वो इस एनसीईआरटी को देख ले, उसे थोड़े थोड़े कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, फिर किसी टीचर को फॉलो कर ले या खुद से पढ़ ले, है ना, लेकिन बार बार पढ़ना है, इस बात को ध्यान रखिएगा बहुत अच्छे से। क्या बोल रहे हो नीरज मैम, आप जो सोशल मुद्दे पढ़ा रही हैं उसका पीडीएफ, उसका पीडीएफ मैं जल्द ही बता दूंगी आपको कहाँ पे मिलेगा, क्योंकि मैं अभी नई हूं इस प्लेटफॉर्म पे, धीरे धीरे चीजें बिल्कुल सहज हो जाएंगी तो मैं आपको पूरा बता दूंगी और सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। किसी का कोई क्वेश्चन? चलो अब बात कर लेते हैं दोस्तों एक बार करंट की। तो करंट में आपको मेरी कुछ क्लास चल रही है, StudyIQ पे आपको बहुत सारी न्यूज मिलती हैं, दो दो मिनट की, बहुत सारे शॉर्ट्स मिलते हैं, इनको आप फॉलो कर सकते हो। साथ ही हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस की जो न्यूज है उनको फॉलो कर सकते हो। एक बात ध्यान रखना, मार्केट से कोई भी मैगजीन उठा लेना, कोई भी आप मैगजीन उठा सकते हो मार्केट से, इस मैगजीन को आपको फॉलो करना है। लगभग आप अलग अलग बढ़िया बढ़िया मैगजीन आती हैं आजकल, आपको अलग अलग कोचिंग की मैगजीन दिख जाएंगी, बिल्कुल आपको उसको अच्छे से फॉलो करना है, लेकिन कोई भी एक उठा लो, है ना। कोई भी एक को उठा के एक साल का करंट आपको अच्छे से तैयार करके जाना है। और करंट के लिए स्पेशली आपको टेस्ट पेपर लगाने हैं। मैं दूसरे सब्जेक्ट के लिए ज्यादा जोर नहीं दूंगी, हालांकि उनके लिए भी आप टेस्ट पेपर लगाओगे ही। देखो इस डिफरेंस को समझो, बाकी विषयों के लिए ना आप पिछले सालों के एमसीक्यू आपके लिए बहुत रहते हैं, जैसे पीसीएस, आईएएस और सीडीएस वगैरह के जो एमसीक्यू हैं आपके लिए इनफ है। लेकिन करंट एक ऐसा टॉपिक है, पिछले सालों के एमसीक्यू बिल्कुल फेल हो जाते हैं, क्योंकि करंट तो भाई करंट है, उसके एमसीक्यू पिछले सालों के तो काम आएंगे नहीं। तो इसलिए एमसी करंट के लिए ना आपको अलग-अलग कोचिंग्स के आपको करंट का टेस्ट पेपर मिल जाएगा, उसको जरूर लगाना है। इतना काम कर लेना। इसके साथ ही एक काम जरूर किया करो दोस्तों, यदि आपको अपना ज्ञानवर्धन करना है, राज्यसभा और लोकसभा पे ना कुछ कुछ प्रोग्राम्स आते हैं, आप इन प्रोग्राम्स को फॉलो कर सकते हो, पीआईबी को फॉलो कर सकते हो। जैसे आप खाना खाते हो तो भाई दो की स्पीड से, डेढ़ की स्पीड से लगा के छोड़ दिया, आपको ना मुद्दों की समझ में हो जाएगी। हिंदी माध्यम के साथ सबसे बड़ी समस्या क्या होती है ना कि हिंदी माध्यम ऊपरी तौर पे पढ़ता रहता है, डीप में नहीं जाता है किसी भी मुद्दे के। ये समस्या है। तो ये समस्या का समाधान तब होगा जब आपके सोर्स अच्छे होंगे, है ना। तो ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन भाई किसी बच्चे का क्या बोल रहे हो पूजा, हर बुक का टॉपिक ठीक है पूजा मैम, दो मंथ की प्रिपरेशन में प्री निकल जाएगा। देखो ध्यान रखना, लक्ष्मी जी के बो, बोल रहे हैं मैम दो मंथ की प्रिपरेशन में, मायने ये रखता है, इस इस गलत फहमी में नहीं रहना है कि मान लो कोई एक नया बच्चा आया और वो ये वो बच्चा ये कह रहा है कि हम दो महीने में पीटी पास कर लेंगे क्या, तो भाई नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर एक ऐसा स्टूडेंट है जो लगभग एक डेढ़ साल से, मिनिमम एक डेढ़ साल से तैयारी कर रहा है, जिसका मेंस लगभग प्रिपेयर है, मेंस में जिसका ऑप्शनल जब लगभग प्रिपेयर है, ऐसे उसे लिखना आता है ठीक ठाक ढंग से, है ना, तो ये बच्चा पीटी बिल्कुल आराम से दे सकता है और इसका निकलने की संभावना भी ज्यादा होती है। क्यों ज्यादा होती है? क्योंकि ये एक बार विषयों को मेंस में, मेंस के तौर पे पढ़ चुका है, पॉलिटी को, ज्योग्राफी को, हिस्ट्री को, एनवायरनमेंट को, इकोनॉमी को। तो जब पीटी पढ़ेगा तो इसको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि ये कंसेप्चुअल तरीके से मुद्दों को समझ चुका है। अब तो इसे क्या करना है, एक बार जो एडवांस जो एक एक बेसिक बुक है उसको पढ़ना है, एमसीक्यू लगाने हैं। और एक बात ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैं बिना पूछे एक सलाह आप लोगों को देना चाहूंगी कि यदि मेंस अच्छे से कवर नहीं है आपका, पीटी पे थोड़ा विचार कर लेना, बाकी फाइनल निर्णय तो आपका रहने वाला है, हम कौन होते हैं हस्तक्षेप करने वाले। ध्यान रखना, एक क्यों इस बात को समझना इसलिए जरूरी है, मान लो आपने पीटी दिया 28 मई को और एक महीना लगभग में रिजल्ट आया, एक महीने तक तो आप वैसे ही नहीं पढ़ पाते हो, इतना घबराहट होती है पास होएंगे कि फेल होएंगे, पास होएंगे कि फेल होएंगे। अब मान लो आपका मेंस तैयार नहीं है, तो इस पीटी और मेंस के बीच में लगभग ढाई से तीन महीने का टाइम होता है। बस ढाई से तीन महीने वो टाइम है जब आप केवल रिवीजन कर पाओगे चीजों का, पढ़ नहीं, उनको अच्छे से समझ के नहीं कर पाओगे, मतलब पूरा नहीं कंप्लीट कर पाओगे। इसलिए एक बात का आपको ख्याल रखना है कि यदि आपका मेंस अच्छे से कवर है तभी पीटी देना, अदरवाइज एक साल अच्छे से मेंस पढ़ लो, ठीक है, उसके बाद पीटी पे आना, क्योंकि पीटी के बाद मेंस को तैयार करने का समय बहुत ही ज्यादा कम होता है। करंट आप समझ गए। इसके साथ ही दोस्तों यदि मैं साइंस एंड टेक की बात करूं तो साइंस एंड टेक में आप करंट पढ़ सकते हैं पिछले एक साल का, बहुत इंपॉर्टेंट है करंट, तो कम से कम आपको साइंस एंड टेक पढ़ के ही जाना है। और एनसीईआरटी या इंडिया ईयर बुक में ना लगभग पांच से छह टॉपिक दिए हैं साइंस एंड टेक के। आप बेसिक फंडा यदि कवर करना चाहते हैं साइंस टेक के तो वहां से कवर कर सकते हैं, ठीक है। आपके क्वेश्चन पे आ रही हूं मैं, एक बार ये हीटर बंद कर दूं भाई। <coughs> बात समझ में आई? क्वेश्चन किसी का? क्या बोल रहे हो? फ्यूचर आईएएस मैम एनसीईआरटी की प्रिपरेशन से पीटी नहीं, केवल यदि आप ये बोलोगे कि मैम एनसीईआरटी पढ़ के पीटी निकल सकता है तो ये आ, मतलब 99.99% नहीं निकल सकता। एनसीईआरटी ना आपका बेस बनाने के लिए ठीक है, आपको मुद्दों की समझ के लिए ठीक है, लेकिन जो जहां से क्वेश्चन बनते हैं उसके लिए आपको एडवांस बुक पढ़नी पड़ेगी, और केवल एडवांस बुक पढ़ने से भी नहीं होगा, क्या करना पड़ेगा कौन बताएगा? एमसीक्यू सॉल्व करने पड़ेंगे बार बार, ठीक है। सत्तू क्या बोल रहे हैं मैम? पीटी निकाल पर मेंस, मेंस निकलेगा राइटिंग प्रैक्टिस करने से, बार बार लिखने से, समझने से, हर बहुत ज्यादा मेहनत करने से आराम से निकल जाएगा, टेंशन मत लो। तो ये हो गए हमारी साइंस एंड टेक। अब बात कर लेते हैं यहां तक, एक बार मुझे आप ये बता दो, अगर किसी बच्चे को कोई दिक्कत है, कुछ समझ में नहीं आया है, फिर मैं बात करती हूँ सी सेट के लिए क्या करना है। भाई आज की डेट में ये जो है पहाड़ हो गया है, सच बता रही हूँ, क्वेश्चन उठा के देख लेना क्वेश्चन पेपर। शुरुआत में जब सी सेट था ना तो क्या होता था, एक पैराग्राफ होता था और एक पैराग्राफ को पढ़ने पे कम से कम तीन चार क्वेश्चन सॉल्व हो जाते थे। लेकिन आज की डेट में जो है ना परिदृश्य बिल्कुल परिवर्तित हो चुका है। होता यह है कि इतना क्लिष्ट पैराग्राफ होता है और क्वेश्चन देखते हैं एक।
मन में जो है ना ऐसा मन करता है कि किसने पेपर बनाया एक बार मिल जाए, लेकिन क्या करें हम, मतलब मजबूर होते हैं। तो सी सेट को हल्के में लेना नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये सी सेट ना आपकी भरी भराई लुटिया को डुबो सकता है, बिल्कुल पलट सकता है। <clears throat> किसी का कोई क्वेश्चन यहां तक? बात समझ में आ रही है PT के लिए कैसे पढ़ना है? और यहाँ सी सेट पे आने से पहले मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि अंतिम लगभग साढ़े तीन से चार महीने हैं। नेगेटिव लोगों को अपने जीवन से दूर कर दो, ब्लॉक मार दो जो लोग आपको हतोत्साहित करते हैं। कई इस तरीके की शैतान प्रवृत्ति के लोग होते हैं, एकदम आपके मुंह पे कहते हैं, मतलब उनको शर्म भी नहीं आती है, तुमसे निकलेगा, कुछ ज्यादा बड़ा सपना नहीं देख लिए हो। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, कोई सपना बड़ा नहीं होता है। यदि आपके अंदर जज्बा है, जुनून है, मेहनत करते हो, सकारात्मक सोचते हो और सही दिशा में मेहनत करते हो, क्योंकि आईएएस का एग्जाम क्लियर करने के लिए यह जरूरी होता है कि हमारी दिशा सही होनी चाहिए। मेहनत तो एक मजदूर भी करता है और मेहनत एक इंजीनियर भी करता है, तो हमें इंजीनियर वाली मेहनत करनी है, ठीक है। तो आप किसी भी पृष्ठभूमि के हो, आप गांव के हो, शहर के हो, आप अमीर हो, आप गरीब हो, आप कर सकते हो। आपके अंदर वो साहस, आपके अंदर वो जुनून है। और यूपीएससी की एक खास विशेषता यही है कि यहां भ्रष्टाचार शून्य है। कोई ये दावा नहीं कर सकता कि यहाँ पे पैसों के बल पे ही सिलेक्शन होता है, क्योंकि अक्सर ऐसे सिलेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो बिल्कुल ग्रामीण पृष्ठभूमि, जो बिल्कुल गरीब पृष्ठभूमि से आते हैं, है ना। तो यदि सपना देखा है तो फिर उसे पूरा करने के लिए या तो लगो ही मत, कुछ और काम धंधा कर लो, और यदि लगे हुए हो तो फिर अपना हंड्रेड परसेंट देना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं किसकी, सी सेट की। सी सेट का आप यदि सिलेबस देखोगे तो इसमें कंप्रीहेंशन है, इंटरपर्सनल ये संचार कौशल सहित अंतर व्यक्तित्व कौशल है, आपका रीजनिंग आता है इसमें, आपका डिसीजन मेकिंग आता है, और जनरल मेंटल एबिलिटी आपकी चेक की जाती है, और बेसिक मैथ आता है। इसमें आपको क्या करना है ध्यान रखना, मैथ्स को बहुत ज्यादा आप कम से कम दस इंपॉर्टेंट टॉपिक करने हैं बस। अब ये कहोगे कि मैम इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या होंगे, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक के लिए <coughs> थोड़ा सा होमवर्क करना पड़ेगा। 2011 से लेके 2022 तक जितने भी सी सेट के पेपर हुए हैं उनका एक बार आप उनको पढ़ो और देखो कि कहां कहां से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, परसेंटेज से पूछे जा रहे हैं, औसत से पूछे जा रहे हैं, हैं। इसी तरीके से आप रीजनिंग की बात करोगे तो ब्लड रिलेशन से लेके डाइस से क्वेश्चन बनते हैं, परमोटेशन कॉम्बिनेशन से क्वेश्चन बनते हैं। तो आपके ना कुछ सिलेक्टेड टॉपिक निकल आएंगे और मैथ के लगभग 10 से 12 टॉपिक आपके निकल आएंगे कि जिन जिन टॉपिक्स को हमें देखना है। और साथ ही रीजनिंग के भी इसी तरीके से मुश्किल से 10 से 12 टॉपिक आपके निकल आएंगे जब आप देखोगे पेपर को। तो ये काम करना है आपको, यानी मैथ्स और रीजनिंग इनकी प्रैक्टिस। साथ में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, 2011 से लेके 2022 तक जितने भी सी सेट के पेपर आए हैं उनको ना सॉल्व करना है। सबसे पहला काम आपको यही करना है, मैथ्स और रीजनिंग लगाने से पहले भी आपको ना एक बार ये सॉल्व करना है। मतलब वैसे तो आप इतना मैथ्स जानते ही हो कि सॉल्व कर पाओ, लेकिन सबसे पहले ये करना है आपको। ये क्यों करना है? ताकि आपको ना जानकारी मिल जाए कि हाँ भाई क्वेश्चन कैसे आते हैं, हमें कैसे सॉल्व करना पड़ेगा, है ना, कितना टाइम होता है, टाइम मैनेजमेंट कैसे करेंगे। वो सब किसी के बताने से नहीं होगा। आप जब तक उसको फील नहीं करोगे, बिल्कुल एग्जाम हॉल के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोचोगे, तब तक मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए समाधान निकालना। और साथ ही में लगभग ये 50 तो थोड़ा ज्यादा हो गया, आप लगभग 30 से 35 प्रैक्टिस सेट कम से कम लगाओगे सी सेट के। इतना कर जाओगे ना तो सी सेट का भय दूर हो जाएगा। और याद रखना दोस्तों, सी सेट को हल्के में मत लेना, एक्सपीरियंस से बता रही हूं। मतलब मेरे जानने वालों में 2-3 स्टूडेंट ऐसे थे कि यदि उनको मेंस लिखने का मौका मिल गया होता तो कमाल कर देते वो। क्या शानदार ऐसे लिखा करते थे, क्या शानदार उनका ऑप्शनल था। लेकिन यदि आपका पीटी पास नहीं होता है ना तो आपको अपनी काबिलियत दिखाने का मौका ही नहीं मिलता, क्योंकि आपने जो, आप जो कितना भी बेहतरीन लिखते हो आपकी मेहनत विफल हो गई। इसलिए पीटी सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो गया है आज की डेट में। यदि आपका पीटी पास हो जाता है तो आपकी परीक्षा क्लियर करने की संभावना बढ़ जाती है। और पीटी फेल तो बाहर, सपने धराशाही। और पीटी फेल होने में आज की डेट में सी सेट अच्छी खासी भूमिका निभा रहा है। आपको लगेगा आसान कि भाई हमें 80 में से, पता है कई बच्चे क्या कहेंगे, अरे डरा रही है मैम, 80 में से 27 क्वेश्चन ही तो कर रहे हैं, सोते सोते भी क्वेश्चन कर लेंगे। हो कई बच्चे ऐसा सोचने वाले कि सोते सोते भी सही कर लेंगे। ध्यान रखना, सोते सोते सही नहीं होंगे। आज की डेट में सी सेट का लेवल काफी हद तक कठिन हो चुका है, तो आपको बहुत ध्यान से इस विषय को भी साथ लेकर चलने की जरूरत है। इस तरीके से हम सी सेट को भी करेंगे। बाकी एक बात मैं आपको बोल ही चुकी हूं, हमेशा सकारात्मक सोचना है, आपके अंदर सारी शक्तियां हैं, आप सब कुछ कर सकते हो दोस्तों। अपने ऊपर भरोसा बनाए रखना है और किसी भी कीमत पर गिव अप नहीं करना है। ये नहीं सोचना है कि हमसे नहीं हो पाएगा। अगर ये सोच लिया तो खेला ही खत्म है भाई, फिर आईएएस बनने का सपना देखा क्यों? इसीलिए कभी भी घबराना नहीं है, कभी भी अपने आप में विश्वास कम नहीं करना है, भरोसा कम नहीं करना है। एक सीट चाहिए ना, लेकिन एक बात हमेशा अपने जहन में रखनी है कि एक एक सीट के लिए मारा मारी है। और हमारा, हम जो ग्रामीण पृष्ठभूमि के बच्चे हैं, हम जो हिंदी माध्यम के बच्चे हैं, हम जो गरीब पृष्ठभूमि के बच्चे हैं, हमारा कंपटीशन ऐसे बच्चों से है जो आईआईटीएंस हैं, जो एमबीबीएस करके अपना आराम से डॉक्टर हैं, फिर भी जो है परीक्षा में बैठ रहे हैं, जिनके माता पिता आईएएस आईपीएस हैं, जिनको बारहवीं से ही गाइडेंस मिलनी शुरू हो गई थी। टॉप रैंकर आप देख सकते हो टीना डाबी, और अभी उनकी बहन भी आईएएस बन गई। उनकी माता ने उनकी नौकरी ही छोड़ दी, अपनी नौकरी अपनी बच्चियों का फ्यूचर सेट करने के लिए। तो इस तरीके की बातों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। होप आप लोगों को आज की क्लास अच्छी लगी होगी। बाकी किसी का कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो। वेरी गुड आफ्टरनून शीतल, बिल्कुल सही बात है Vikram, C SET game changer factor अभी हाल की डेट में बिल्कुल हो गया है, इसमें कोई संदेह है ही नहीं। तो इस तरीके से आप लोगों को मेहनत करनी है, अभी से लग जाना है, एक दिन भी वेस्ट नहीं करना है। याद रखना, एक एक नंबर की वजह से ना, एक एक नंबर की वजह से आप मतलब हजारों हजार बच्चे बाहर होते हैं PT में। तो इसलिए इन चीजों का ध्यान रखना है। और यहाँ पे दो चीजें मैं आप लोगों को बाद में भी बताती रहूंगी और अभी भी सुन लो कि जब हम क्वेश्चन पेपर पढ़ते हैं, एक तो इस नहीं भाई साहब का ध्यान रखना है। कई बार क्वेश्चन में नहीं ना पढ़ने की वजह से दो तीन क्वेश्चन गलत हो जाते हैं और दो तीन क्वेश्चन गलत होने का मतलब होता है सीधा रेस से बाहर। और दूसरा फैक्टर है, हमें क्वेश्चन सॉल्व करते हुए एलिमिनेशन मेथड का यूज करना है। ये एलिमिनेशन मेथड क्या है, जब मैं आप लोगों को एमसीक्यू कराऊंगी तो आप लोगों को मैं समय समय पे बताऊंगी क्वेश्चन सॉल्व कराने के क्रम में कि किस तरीके से हम एलिमिनेशन मेथड का प्रयोग करके एक सटीक आंसर पे जा सकते हैं। और यदि आप 2022 का पॉलिटी का क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो वहां पे लगभग सात से आठ क्वेश्चन, मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि पांच से छह क्वेश्चन ऐसे थे पॉलिटी और खासकर मॉडर्न हिस्ट्री में जहां पे एलिमिनेशन मेथड तकनीक ठीक ठाक तरीके से काम कर रही थी।
ठीक है, क्लास कंटिन्यू रख, रहेगी संगीता, टेंशन नहीं लेना है। मेरी जो डेली जो न्यूज़ है, मुद्दे की बात, वो आती रहेगी और जल्द ही एक नया प्रोग्राम भी आने वाला होगा, वो आप लोगों, आप सब लोगों के लिए सरप्राइज होगा। ठीक है, तो इसी बात के लिए, इसी बात के साथ मैं इजाज़त चाहूंगी कि अपने ऊपर भरोसा रखिए और आप कर सकते हैं और आप ज़रूर करेंगे। ठीक है, thank you so much guys. Video को लाइक कर दो, एक बार फिर से शेयर कर देना। यदि आपको क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।